मेरी आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बॉड़ी वाइटिंग उप्टन इस उप्टन को ग्राइडल भी यूज कर सकते हैं और यह उप्टन बहुत जदा करें रेड बेटन पर क्लिक करकर और साथने आने माले बल आइकोन को भी ज़रूर प्रेस करें चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो इस सुप्टन को बनाने के लिए हमें चाहिए एक साफ बावल जिसमें हम ऐड करेंगे 2 टेबस्पून वीड फ्लॉर यानी गहूं का आठा और 1 टेबस्पून ग्राम फ्लॉर यानी बैसन गहूं का आठा और बैसन दोनों स्किन के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिश आटे में sun protecting agent होते हैं जो कि sun से होने वाले damage से बचाता है और even ये sun burn को भी soothe करता है और ये अपके dead skin को भी remove करने में help करता है और next time इसमें add कर रहे है 1 tablespoon चंदन पाउडर तो चंदन पाउडर के benefits कितने सारे हैं आप सभी को पता ही होगा और बिना चंदन पाउडर के octan भी अ के लिए तो next हमें इसमें add करना है lemon juice तो यहाँ पर मैं पूरा one lemon use कर रहे हूँ लेमन में bleaching properties है और ये vitamin C rich है तो ये skin lighting के लिए भी बहुत ज़्यादा effective है lemon add करने के बाद next हमें इसमें add करना है one tablespoon fresh malai मलाई skin को nourishment provide करेगा और skin को smooth soft और supple बनाएगा और next हमें इसमें add करना है two to three tablespoon गुलाब जल गुलाब जल गुलाब जल आड़ करने के बाद next हमें इसमें add करेंगे raw milk यानी कच्छा दूद तो इसमें milk add करते हुए इसे अच्छे सा paste बना लीजिए तो इस उप्टर में मैंने turmeric यानी healthy add नहीं की है optional है अगर आप चाहो तो इसमें थोड़ी से healthy add कर सकते हो तो इस उप्टर में मैंने जो सारी चीज़े add की है वो skin lightening, whitening, skin को smooth, soft रखने के लिए बहुती ज़दा effective है तो जैसे कि winter चल रहा है और ऐसे मुसम में बहुत से लोगों की जो heart की और bear की skin होती है वो बहुत ज़दा dry हो जाती है, rough हो जाती है, moisture नहीं होता है तो ऐसे condition में ये उप्टन उनके लिए बहुत ही ज़दा effective है तो ये उप्टन बिल्कुल तयार है, चलिए इसको apply करते हैं तो इस उप्टन को apply करने के बाद आपको at least 5 minutes तक इसको massage करते रहना है, circular motion में इस तरह से 5 minutes तर circular motion में massage करने के बाद इसे और 5 minutes तक इसको हलका सूपने के लिए ऐसे ही छोड़ दे जब इसे और 5 minutes रखने के बाद ये हलका सा सूप जाए तो इसे इस तरह से scrub करते हुए रिमो कर लेजिए तो उप्टन को रिमो करने के बाद आप clearly difference देख सकते हैं तो actually window से natural light आ रही है तो आपको शायद difference पता ना चले तो यहाँ पर आपको देख कर पता लग जाएगा कि ये उप्टन कितना amazingly work करता है तो इस हाथ पर मैंने उप्टन apply किया था जो कि आप देख सकते हैं और इस हाथ पर मैंने उप्टन apply नहीं किया था तो आप दोनों हाथों पर difference देख सकते हैं तो इस उप्टन को आप भी घर पर एक बार ज़रूर ट्राइ करें, यह बहुत ही एफेक्टिव है तो इस बाड़ी उप्टन को आप वीकली वन्स या ट्वाइस ज़रूर अप्लाइ करें इस स्किन को सॉप्ट, स्मूथ और ब्रैक्टिन रखने के लिए तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हों, तो मेरे वीडियो को लाइक कर ले और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सकारब नहीं किया है तो प्लीज रच बटन पर क्लिक करकर सब्सकारब करें और इस वीडियो का आप अपने फ्रेंज और फैमली के साथ शेयर भी कर सकते हैं तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में तिल देन बाई